नमस्कार, आप देख रहे हैं Vindhya टाइम्स। रीवा लोकायुक्त ने बड़ी कार्यवाही करते हुए अनूपपुर के जिला खाद्य आपूर्ति अधिकारी को अठारह हजार रुपए की रिश्वत लेते ट्रैप किया है। ऐसे में लोकायुक्त ने उसे दूसरा दूसरा आरोपी बनाते हुए भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम की धारा का प्रकरण दर्ज किया है। अग्रिम कार्यवाही के लिए दोनों ही आरोपियों को अनूपपुर के पीडब्ल्यूडी रेस्ट हाउस ले जाया गया, जहां निरीक्षक प्रमेंद्र कुमार के नेतृत्व में पंद्रह सदस्यीय दल द्वारा देर शाम तक कार्यवाही जारी रही। लोकायुक्त एसपी राजेंद्र कुमार वर्मा ने बताया कि अनूपपुर का जिला खाद्य आपूर्ति अधिकारी अम्भोज श्रीवास्तव द्वारा शिकायतकर्ता अनिल कुमार प्रजापति से उज्ज्वला योजना पार्ट टू के कार्यक्रम के बदले पैसे मांग रहा था। वह 18 सितंबर के कार्यक्रम में खर्च हुए रुपए के बदले गैस एजेंसी मालिकों से अवैध वसूली कर रहा था। न देने पर गैस एजेंसी मालिकों को परेशान कर रहा था। ऐसे में थक हार कर पीड़ित एजेंसी मालिक लोकायुक्त कार्यालय रीवा पहुंचा, जहां उसने अपना शिकायती आवेदन एसपी को सौंपा। आवेदनकर्ता के मामले की एसपी ने गोपनीय जांच कराई तो सही पाया गया। ऐसे में शुक्रवार की दोपहर ट्रैपिंग का दिन नियत किया गया। लोकायुक्त के बताए अनुसार शिकायतकर्ता जिला खाद्य आपूर्ति अधिकारी के कार्यालय में जाकर दोपहर अठारह हजार रुपए दिए और वैसे ही लोकायुक्त की टीम ने धरपकड़ कर ली। ऐसे में लोकायुक्त की टीम ने दोनों को भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम का धारा का आरोपी पाया है, जिनको स्वतंत्र कार्यवाही के लिए पीडब्ल्यूडी रेस्ट हाउस अनूपपुर ले जाया गया और कार्यवाही जारी है।